Everyone, welcome and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। आज का जो वीडियो होने वाला है वो एक हॉल वीडियो है। इसमें मैं आपके साथ कुछ ज्वेलरी शेयर करने जा रही हूँ जो कि मैंने मीशो से परचेज़ की है। एंड इन सब प्रोडक्ट के कोड मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। अगर आपको इनमें से कुछ पसंद आता है तो आप वहां जाके चेकआउट कर सकते हैं। बट वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि जो मेरा लास्ट वीडियो मैंने एट एट्थ मई को शूट किया था उसको मैंने आज ही ट्वेंटी थर्ड जून को लाइव किया है। एंड आज मैं ये ट्वेंटी थर्ड को वन एंड हाफ मंथ बाद एक हॉल वीडियो शूट कर रही हूँ। इस बीच में मैंने कोई भी हॉल वीडियो शूट नहीं की है, सिर्फ एक वीडियो अपनी अपडेट देने के लिए शूट की थी। जो लोग मुझे ऑलरेडी फॉलो करते हैं उनको ये बात पता है एंड इसका रीज़न भी मैंने उस वीडियो में बताया था। और मुझे वन एंड हाफ मंथ बाद ऐसा लग रहा है कि मैं शायद कैमरा के सामने उतना अच्छा नहीं बोल पाऊँ। अगर ऐसा हो तो प्लीज़ आप मेरी इसको इग्नोर करना और आप इस बात को संभाल लेना। जैसे आप मुझे पहले प्यार देते रहें वैसा ही प्यार बनाए रखना। आपने पहले ही मेरे चैनल को काफ़ी सपोर्ट किया है, but one and half month से मैंने कोई भी वीडियो अपलोड नहीं की, इस वजह से मेरे चैनल पर इतने सब्सक्राइबर नहीं बढ़ पाए। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए एंड अपना प्यार बनाए रखिए। मैं इस तरह आगे भी कंटिन्यू करूंगी। एंड उसका रीज़न मैं आप आपको इस वीडियो में भी बता देती हूँ कि वन एंड हाफ मंथ से मैं विलेज में थी, हनुमानगढ़ में, क्योंकि मेरे फादर इन लॉ को कोविड की से उनकी डेथ हो गई थी, तो इसलिए हम वहीं विलेज में थे। तो मैं वन एंड हाफ मंथ बाद सत्रह जून को जयपुर आई हूँ एंड तभी आज चार पाँच दिन बाद मैं ये वीडियो शूट कर रही हूँ। तो बैक टू नॉर्मल लाइफ में हमें आना पड़ेगा, आगे बढ़ना पड़ेगा, आ, क्योंकि हम उस सिचुएशन में ज़्यादा सरवाइव नहीं कर पाते जहाँ हमें हमेशा दुख घेरे रहे, टेंशन रहे या कुछ भी ऐसा अपने माइंड को मतलब कॉन्फ्लिक्ट में रहे अपना माइंड, तो हम ऐसी सिचुएशन में ज़्यादा नहीं रह सकते। तो इसलिए माइंड कुछ ना कुछ करता रहे तो हम बिजी रहते हैं। तो इसलिए मैंने अपने काम पर आने का ट्राई किया है। दोबारा मैं अपनी वीडियो शूट करना स्टार्ट कर रही हूँ। तो मैं वन एंड हाफ मंथ बाद ये वीडियो शूट कर रही हूँ। तो प्लीज़ अगर कोई गलती हो तो आप इसको संभाल लेना। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो फर्स्ट नेकलेस मैंने परचेज़ किया है वो इस तरह से green stone and golden stone के साथ आपको मिल जाता है। एंड ये एक choker सेट है, एडजस्टेबल स्ट्रिंग के साथ आपको मिल जाता है। काफ़ी प्रिटी है ये नेकलेस एंड अभी मैं आपको इसको पहनकर भी बता दूंगी।
एंड इस तरह से इसके बीच में वाइट स्टोन लगे हुए हैं, नीचे वाइट पर्ल लगे हुए हैं। तो काफ़ी प्रिटी है ये डिज़ाइन एंड इसकी जो क्वालिटी है इसके प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी लगी मुझे। एंड गाइज इसका प्राइस ओनली थ्री हंड्रेड है। एंड इस तरह से इसके इयरिंग आपको मिल जाते हैं। इयरिंग का साइज़ ज़्यादा बड़ा नहीं है तो बट एक इयरिंग के बीच में से ऐसे स्टोन गायब है तो वो ये साथ में निकला हुआ है तो मुझे इसको इसको चिपकाना पड़ेगा। तो इयरिंग का साइज़ तो ठीक है बट प्राइस के अकॉर्डिंग थ्री हंड्रेड के अकॉर्डिंग काफ़ी सही लगा मुझे। तो मैं इसको भी आपको पहनकर भी बताती हूँ। आप देख सकते हैं कि मैंने इसको विदाउट मेकअप एंड विदाउट किसी स्टाइलिश ड्रेस के इसको वियर किया है तो भी ये कितना स्टाइलिश एंड प्रिटी लग रहा है। तो अगर आप किसी भी स्टाइलिश ड्रेस के साथ एंड मेकअप के साथ इसको वियर करेंगे, स्टाइल करेंगे तो काफ़ी परफेक्ट लुक आपको इससे मिल जाएगा। तो 300 में आपको एक बहुत ही प्यारा सा नेकलेस मिल रहा है, तो आपको मैं इसको हाईली रिकमेंड करती हूँ, आप इसको मस्ट परचेज़ करें। तो नेक्स्ट हम नेकलेस देख लेते हैं कि वो कैसा है। तो नेक्स्ट नेकलेस है वो इस तरह से ऑक्सीडाइज नेकलेस है विद टेसल्स, जो कि कलरफुल टेसल के साथ आपको मिल जाता है। एंड इसका डिज़ाइन काफ़ी प्रिटी है। ये वाला नेकलेस काफ़ी ट्रेंड में है तो मैंने इसलिए इसको ऑर्डर दे दिया। और गाइज इसका प्राइस ओनली वन थर्टी है। वन थर्टी के अकॉर्डिंग काफ़ी प्रिटी लगा इसका डिज़ाइन भी मुझे। तो आप इस तरह से इसको भी वेयर करने पर काफ़ी प्रिटी लग रहा है। बट इसमें एक माइनर सा माइनस पॉइंट ये लगा कि इसकी एडजस्टेबल स्ट्रिंग नहीं है, तो इसको आपको इसका टाई करना पड़ेगा। एंड इसके इयरिंग मुझे काफ़ी अच्छे लगे, तो काफ़ी बड़े से साइज़ में आपको इस तरह से इयरिंग मिल जाते हैं, तो जो कि काफ़ी प्रिटी हैं। वन थर्टी के अकॉर्डिंग आप इसको भी परचेज कर सकते हैं। नेकलेस जो है वो दो नेकलेस इसी तरह की पैकिंग में मुझे रिसीव हुए हैं, जो कि मैंने एक ही सेलर से परचेज़ किए हैं। तो जो फर्स्ट है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये सारे ऑक्सीडाइज ही हैं, तो ये वाला भी एक ऑक्सीडाइज नेकलेस है एंड जो कि आपको इस तरह से इसके जो इयरिंग है वो मैं पहले आपको बता देती हूँ। इस तरह से राउंड में है एंड बीच में इसके ब्लैक स्टोन लगा हुआ है। तो मैं ज़्यादा बड़े इयरिंग नहीं पहनती क्योंकि मेरे कान का यहाँ से साइज़ ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो इसलिए मुझे और इसमें एक और डिज़ाइन था, उसके जो इयरिंग थे वो काफ़ी थोड़े बड़े थे, इसलिए मैंने उसको ऑर्डर नहीं दिया क्योंकि मेरे कान में यहाँ से बड़ा ही ऐसा जो गोल वाला होता है तो वो मेरे कान में यहाँ सेट नहीं हो पाता। तो मुझे इसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा। तो ये भी आपको एक एडजस्टेबल स्ट्रिंग के साथ मिल जाता है। तो इस तरह से इसके जो ब्लैक स्ट्रिंग है इस तरह से एंड नेकलेस इस तरह से है। वो जो इयरिंग का डिज़ाइन है वो तो दो साइड में इस तरह से ऐसे है एंड बीच में ये थोड़ा सा बड़ा सर्कल बना हुआ है।
एंड ये दिखने से ऐसे पर्ल लग रहे हैं बट ये पर्ल नहीं है। एंड ऑक्सीडाइज है ये भी। एंड इसका डिज़ाइन भी काफ़ी प्रिटी लग रहा है। तो मैं इसको भी आपको पहनकर बता देती हूँ। और गाइज इसका जो प्राइस है ओनली टू हंड्रेड है। पहनने पर काफ़ी प्रिटी लग रहा है, आप देख सकते हैं। एंड uh, मैं इसको भी 200 के अकॉर्डिंग हाईली रिकमेंड करती हूँ। अगर आप अपने लिए ज्वेलरी सर्च कर रहे हैं तो इसको भी आप परचेज़ कर सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट वाला जो नेकलेस है उसको भी देख लेते हैं। नेक्स्ट नेकलेस इस तरह के आपको मिल जाता है। सेम वैसे वाला ये जैसा ये डिज़ाइन है यहाँ पर सेम वैसा डिज़ाइन है, बट इसके नीचे ये घुंघरू लगे हुए हैं इस तरह से। एंड थोड़ी आवाज़ भी कर रहा है ये वाला, ज़्यादा आवाज़ तो नहीं कर रहा। एंड इस तरह से ये पतली चेन के साथ अपने आ, मिल जाता है अपने को। एंड ये बीच में इस तरह से इसके बड़ा सा सर्कल बना हुआ है। तो इनकी क्वालिटी भी इनके प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी वर्थ है। एंड दिखने से ये ऐसा लग नहीं रहा है कि ये आपको 200 के अकॉर्डिंग इनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी रिसीव हुई है मुझे। तो इसके जो इयरिंग हैं वो इस तरह से झुमकी टाइप में आपको मिल जाते हैं। तो इयरिंग भी इसके सही लगे मुझे। एंड सकते हैं कि काफ़ी प्रीटी लग रहा है ये वाला नेकलेस भी। तो दोनों नेकलेस ही अपने प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी इनकी क्वालिटी वर्थ है। अगर आप ट्राई कर रहे हैं अपने लिए कुछ ज्वेलरी तो आप इनको मस्ट ट्राई कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वाला नेकलेस जो कि मेरा फेवरेट है एंड इसके हॉल में से सबसे ज़्यादा मुझे वो वाला नेकलेस पसंद आया, तो मैं अभी वो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो मेरे से एक गलती ये हो गई कि मुझे वो फर्स्ट में आपके साथ शेयर करना चाहिए था, बट अभी वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो ये नेकलेस है, काफ़ी मुझे सही लगा ये वाला, मतलब बहुत ही प्यारा लग रहा है। एंड इसको भी मैं आपको इस तरह से पहनकर अभी बता देती हूँ। तो इस तरह से इसमें ये स्टोन लगे हुए हैं, ग्रीन एंड ब्लू और नीचे ये घुंघरू इस तरह से। तो ये थ्री लेयर में है एंड एडजस्टेबल स्ट्रिंग के साथ मिल जाता है। एंड ये भी ऑक्सीडाइज नेकलेस है। एंड गाइज इसका जो प्राइस है थ्री ट्वेंटी एट में मुझे ये रिसीव हुआ है। तो ये वाले वो प्राइस मैं बता रही हूँ जिन प्राइस में ये मुझे रिसीव हुए हैं। एंड इसके जो गाइज इयरिंग हैं वो इस तरह से आपको मिल जाते हैं, इस तरह से, सॉरी।
तो इसके इयरिंग भी काफ़ी अच्छे लगे मुझे एंड नेकलेस स्पेशली मुझे ज़्यादा अच्छा लगा। तो अभी मैं आपको ये नेकलेस भी पहनकर बताती हूँ। तो गाइज़ ऐसे मैंने नेकलेस इंस्टा स्टोर पर देखे हैं, वो मतलब मैं मानती हूँ कि उनकी क्वालिटी इनसे थोड़ा ज़्यादा अच्छी होगी, बट गाइज़ उनका प्राइस बहुत हाई था, काफ़ी कॉस्टली थे, ऐसे फिफ्टीन हंड्रेड, ट्वेंटी वन हंड्रेड। तो मुझे ऐसा एक परचेज़ करना था, तो मैं कम प्राइस में ढूंढ रही थी और लकीली मुझे ये मीशो पर मिल गया और काफ़ी अच्छी क्वालिटी में मुझे रिसीव हुआ है। तो ये भी थ्री ट्वेंटी के अकॉर्डिंग इसकी क्वालिटी काफ़ी वर्थ है, ऐसे लग नहीं रहा है कि थ्री ट्वेंटी का है एंड काफ़ी अच्छा नेकलेस है, आप इसको भी मस्ट ट्राई कर सकते हैं। तो अभी मैं इसको भी पहनकर बताती हूँ। देख सकते हैं कि ये नेकलेस वियर करने पर सिंपल लुक में भी कितना स्टाइलिश, प्रिटी ऑसम लग रहा है। तो इसीलिए तो मैं इसको हाईली रिकमेंड कर रही हूँ, क्योंकि जो इसका प्राइस है इसकी क्वालिटी को वर्थ है। तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं अगर अपने लिए आप ज्वेलरी सर्च कर रहे हैं। तो मुझे ये नेकलेस सबसे ज़्यादा अच्छा लगा, ये मेरा फेवरेट नेकलेस है। तो आपको सब नेकलेस में कौन सा नेकलेस सबसे ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। एंड वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो और आपके लिए हेल्पफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। एंड अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो देर का है कि चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। एंड आप अपना इसी तरह मेरे चैनल पर प्यार बनाए रखिएगा। तो फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक बाय बाय, नमस्ते, टेक केयर, सत श्री अकाल।